कई बार आपने देखा होगा आप एक ई कॉमर्स Website के ऊपर जाते हैं, वहां पर एक परचेस करते हैं, उस परचेस की जो इनवॉइस है वो आपको व्हाट्सएप के ऊपर आ जाती है, या जो आपके ऑर्डर की डिटेल्स है वो आपको व्हाट्सएप के ऊपर आ जाती है। कई बार आप पेटीएम के थ्रू ट्रेन टिकट्स या एयर टिकट्स बुक करते हैं, उसके बाद आप देखते हैं कि उसकी जो इन्फॉर्मेशन है, वो जो टिकट है वो आपको पेटीएम के थ्रू व्हाट्सएप के ऊपर आपके आ जाता है। कई बार आप बुक माई शो से या किसी दूसरे प्लेटफॉर्म से मूवी टिकट बुक करते हैं, आप देखते हैं कुछ टाइम के बाद वो मूवी टिकट आपके पास आपके व्हाट्सएप के ऊपर आ जाता है। ये जो तीन डिफरेंट डिफरेंट बिजनेसेस हैं, आखिर इनके पास कौन सा व्हाट्सएप है जिससे ये चीजों को ऑटोमेट कर पा रहे हैं? Hello everyone, myself Umar Tazkeer. आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about WhatsApp business API. Yes guys, ये जो तीनों एग्जांपल्स मैंने आपको बताए, ये तीनों एग्जांपल्स पॉसिबल हो पाए हैं WhatsApp Business API की हेल्प से। अब आप लोगों को लग रहा होगा कि ठीक है, मेरा बिजनेस तो काफी छोटा बिजनेस है, ये तो इतने बड़े बड़े बिजनेस हैं सर, आप बात कर रहे हो पेटीएम की, आप बात कर रहे हो बुक माई शो की, आप बात कर रहे हो ऐसे बड़ी वेबसाइट्स की, तो क्या WhatsApp Business API केवल इन्हीं बड़े बिजनेसेस को मिलती है, बड़ी वेबसाइट्स को मिलती है, या अगर हमारा कोई छोटा बिजनेस है, हमारा एक लीगल छोटा बिजनेस है, प्रॉपर तरीके से रजिस्टर्ड है, तो क्या हमें भी बिजनेस एपीआई मिल सकती है? यस, हमें भी WhatsApp Business API मिल सकती है। तो क्या हम भी इस टाइप के Automations को सेट कर सकते हैं? यस, हम भी इस टाइप के Automations को सेट कर सकते हैं। बट पहली शर्त क्या है कि हमें WhatsApp Business API चाहिए होगी, मतलब ये काम हमारे नॉर्मल व्हाट्सएप एप्लीकेशन से नहीं होगा। तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल में इसी चीज को कवर करेंगे कि आखिर WhatsApp Business API क्या है, किस तरीके से हमें WhatsApp API मिल सकती है। चलिए शुरू करते हैं। गाइस, ये खेल शुरू होता है काफी पहले, जब हमारे पास व्हाट्सएप की केवल और केवल एक नॉर्मल एप्लीकेशन थी। फाइन, Facebook ने बाद में व्हाट्सएप को एक्वायर किया और लेकर आया WhatsApp Business. और Facebook ने यह सोचा कि अब मैं WhatsApp Business लेकर आ चुका हूं, अब जितने भी बिजनेस ओनर्स हैं जो बेसिकली अपने थोड़ा बहुत कम्युनिकेशन नॉर्मली व्हाट्सएप के ऊपर करते थे, अब वो WhatsApp Business की एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे और हम उनकी लगभग लगभग सभी समस्याओं को हल कर देंगे। क्योंकि जो कमियां व्हाट्सएप में थी, जैसे यहां पर हम अपनी Website को नहीं मेंशन कर सकते थे, यहां पर हम हमारे बिजनेस की डिटेल्स को नहीं मेंशन कर सकते थे, यहां हम जो है अपने वर्किंग आवर्स को नहीं मेंशन कर सकते थे, यहां हम कैटलॉग नहीं बना सकते थे, तो यहां पर WhatsApp Business वाली जो एप्लीकेशन है इसके अंदर लगभग इन सभी कमियों को दूर कर दिया गया। बट इसके अंदर बहुत सारी लिमिटेशन थी, क्योंकि जब बिजनेस ओनर्स को, चाहे वो छोटा बिजनेस ओनर हो चाहे वो बड़ा बिजनेस ओनर हो, जब उसको ये वाली एप्लीकेशन मिली तो उसको इस एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारी कमियां नजर आई। क्योंकि एक नॉर्मल बिजनेस ओनर क्या चाहता है कि उसके बिजनेस के बारे में ज्यादा से ज्यादा लोगों को पता चले, मतलब वो चाहता है कि उसके मैसेजेस ब्रॉडकास्ट हो सके, वो चाहता है कि वो ज्यादा से ज्यादा लोगों का ग्रुप बना सके, वो ये चाहता है कि वो चैटबॉट को डिप्लॉय कर सके, वो ये चाहता है कि वो सिस्टम्स को ऑटोमेट कर सके, मैसेजेस को ऑटोमेट कर सके। ये कोई भी चीज आपको इस वाले WhatsApp Business के अंदर नहीं मिलती थी। तो इसी वजह से एक तीसरा जो सोल्यूशन है वो निकाला व्हाट्सएप और Facebook ने, जिसको हम लोग बोलते हैं WhatsApp Business API। तो WhatsApp Business API क्या कर सकता है, पहले तो हम लोग ये समझते हैं।
तो यहाँ पर देखो आप बहुत सारे मैसेजेस को ब्रॉडकास्ट कर सकते हैं, आप लाखों मैसेजेस एक दिन के अंदर भेज सकते हैं और उस पर्सन को पहुंच जाएंगे जिसने आपका जो नंबर है वो सेव नहीं किया होगा। आप लोग क्या करते हो, अभी तक डेढ़ दो हजार के बहुत सारे व्हाट्सएप के जो ऑटोमेट करने वाले टूल होते हैं, बेसिकली वो एक बल्क मैसेजिंग ऐप होती है, आप उनका इस्तेमाल करते हो, जो कि सही तरीका नहीं है। अगर आप एक नॉर्मल और एक अच्छे बिजनेस हैं तो आपको बेसिकली WhatsApp Business API का ही इस्तेमाल करना चाहिए। फाइन। तो सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि WhatsApp Business API ये कर सकती है, WhatsApp Business API ये कर सकती है। ग्रुप की लिमिटेशन थी हमारी नॉर्मली, जो WhatsApp Business API दूर करती है। WhatsApp can be share to different person. जैसे अगर मेरी कोई टीम है, फॉर एग्जाम्पल मेरा एक बिजनेस है और मेरे पास एक प्रॉपर सेल्स टीम है दस लोगों की, और मेरे पास एक नंबर है जिसके थ्रू मैं कम्युनिकेशन करता हूं व्हाट्सएप के ऊपर, तो वो नंबर या तो मेरे पास रहेगा एक मोबाइल में, या तो एक दूसरे पर्सन के पास रहेगा, या तो तीसरे पर्सन के पास रहेगा। अब मेरे पास दस लोगों की सेल्स टीम है और बहुत सारे लोग उसी नंबर के ऊपर कम्युनिकेट कर रहे हैं, बहुत सारे मेरे क्लाइंट्स हैं, प्रॉस्पेक्ट्स हैं जो उसी नंबर के ऊपर कम्युनिकेशन करते हैं। तो ऐसे में वो दस लोग उस नंबर के थ्रू कैसे बात करें, तो ऐसे में हमें जरूरत पड़ जाती है WhatsApp Business API की। तो WhatsApp Business API हमें ऐसे टूल्स के थ्रू ये फैसिलिटीज प्रोवाइड करके दे देता है। उसके बाद अगर मैं चैटबॉट को डिप्लॉय करना चाहता हूं तो मैं कर सकता हूं। शुरुआत में जो मैंने आपको एग्जाम्पल्स बताए कुछ ऑटोमेशन के, वो सारी चीजें हम लोग WhatsApp Business API के थ्रू ही जो है वो कर सकते हैं। तो अब इसकी सिंपल सी प्रोसेस क्या है, अगर आप भी चाहते हो कि आपको व्हाट्सएप की बिजनेस एपीआई मिल जाए तो क्या इसकी कोई एप्लीकेशन है जिसको हमें डाउनलोड करना पड़ेगा? नहीं। देखो ये जब सब समस्याएं आई, बहुत सारी समस्याएं जो आप यहां पर देख रहे हो इस वाले व्हाट्सएप बिजनेस की एप्लीकेशन में जो बहुत सारी समस्याएं आई, तो व्हाट्सएप को और Facebook को रियलाइज हुआ कि हमें WhatsApp Business API को लॉन्च करना चाहिए। तो एपीआई कोई एप्लीकेशन नहीं है, एपीआई आप इस तरीके समझो एक इंटरफेस है जो आपको और व्हाट्सएप की जो बैकएंड है उसको कनेक्ट करने में हेल्प करेगा। तो सबसे पहले अगर आपको व्हाट्सएप के डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स को लेना है, उनको यूज करना है जो कि व्हाट्सएप बिजनेस के अंदर नहीं अवेलेबल है, तो फिर आपको चाहिए होगी व्हाट्सएप की बिजनेस एपीआई। बट Facebook ने यह डिसाइड किया कि वो व्हाट्सएप की बिजनेस एपीआई किसी इंडिविजुअल को नहीं देगा। मतलब मैं अगर जाऊं व्हाट्सएप के पास तो बोलूं मेरे को व्हाट्सएप की बिजनेस एपीआई चाहिए, तो Facebook मेरे को नहीं देगा या व्हाट्सएप मेरे को वो बिजनेस एपीआई नहीं देगा। तो Facebook ने क्या किया, Facebook ने बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट लोगों को व्हाट्सएप की बिजनेस एपीआई दे दी, जो बड़ी कंपनीज थी, ऑर्गेनाइजेशंस थी, जिनको बोला गया बिजनेस सर्विस प्रोवाइडर्स। तो Facebook ने या फिर व्हाट्सएप ने जो अपनी WhatsApp API सबसे पहले दी, वो दी इन लोगों को ग्लोबली, पूरी दुनिया भर में इन लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करी। फिर इन लोगों ने आगे जो है WhatsApp API का जो एक्सेस है वो इंडिपेंडेंट सॉफ्टवेयर वेंडर्स को दिया, जैसे फॉर एग्जांपल वाती। तो अगर मैं as an individual, as an very small business owner, अगर मेरे को WhatsApp API चाहिए तो मेरे को क्या स्टेप लेना होगा। फॉर एग्जांपल जो मेरा नंबर है, लेट से ये मेरा नंबर है और मेरे को इसके ऊपर WhatsApp API जो है वो लेना है तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको ये मेक श्योर करना होगा कि ये नंबर ना नॉर्मल व्हाट्सएप से या WhatsApp Business एप्लीकेशन से कनेक्टेड ना हो। जब ये नंबर किसी से कनेक्टेड नहीं होगा उसके बाद आप इस नंबर के साथ WhatsApp Business API के लिए अप्लाई कर सकते हैं as a business owner. But directly कोई तरीका नहीं है, मतलब यहां पर अगर आप एक बिजनेस ओनर हैं तो आप डायरेक्टली Facebook के पास नहीं जा सकते कि मुझे भाई Facebook की बिजनेस एपीआई दे दो, ये मेरा बिजनेस है। आपको या तो इसके पास जाना पड़ेगा या तो इसके पास जाना पड़ेगा। तो जनरली आप यहां पर ही जाते हो, इंडिपेंडेंट सॉफ्टवेयर वेंडर्स के पास ही जाते हो, जैसे मैंने एक एग्जांपल बताया, और इनके थ्रू ही आप व्हाट्सएप की जो एपीआई है उसका अप्रूवल आप लेते हो या उसके लिए आप अप्लाई करते हो। तो आपको आपके नंबर की Whatsapp api जो है वो मिल जाती है। और उसके बाद बहुत सारे जो ये सॉफ्टवेयर वेंडर्स हैं इन्होंने बहुत सारे अलग-अलग तरीके के जो सॉफ्टवेयर्स हैं उनको क्रिएट करके रखा हुआ है अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट. क्यों? क्योंकि ये देखो इतने सारे फीचर्स हैं, किसी को मैसेजेस बहुत ज़्यादा भेजने हैं, किसी को जो है अपनी सेल्स टीम से काम कराना है, किसी को चैटबॉट का इस्तेमाल करना है। आज के टाइम में तो बहुत ही पावरफुल चैटबॉट जो है वो अवेलेबल है। किसी को व्हाट्सएप का चैटबॉट का इस्तेमाल करना है, किसी को व्हाट्सएप के थ्रू ऑटोमेशन करना है। तो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट बिजनेसेस जो इस लाइन में लग गए कि उनको Whatsapp API चाहिए, इस चीज का फायदा उठाया ऐसी कंपनीज ने, इंडिपेंडेंट सॉफ्टवेयर वेंडर्स ने। इन्होंने जब एक बिजनेस ओनर अपनी व्हाट्सएप की एपीआई के लिए अप्लाई करता है तो इन्होंने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो फीचर्स हैं, फंक्शंस हैं, वो अपनी जो एप्लीकेशन है, अपना जो सॉफ्टवेयर है उसके अंदर बिल्ड करना शुरू कर दिया और उसकी सर्विसेज वो आपको देते हैं। तो आप चाहो तो डायरेक्टली आप Whatsapp API के लिए Facebook को अप्लाई नहीं कर सकते हो, आपको आई जो हमारे इंडिपेंडेंट सॉफ्टवेयर वेंडर्स होते हैं इनके थ्रू या फिर आपको बीएसपी के थ्रू ही अप्लाई करना पड़ेगा। जैसा मैंने आपको पहले ही बताया, आप बेसिकली इसी के थ्रू अप्लाई करते हैं। तो वंस आपको आपकी जो WhatsApp Business API है वो अगर आपको मिल गई, उसके बाद जो है ये सारी चीजें आप बड़ी आसानी से कर सकेंगे। तो ये पूरा खेल है कि यहां पर कुछ कमियां थी और यहां पर तो बहुत सारी कमियां ही थी with regards to business owner. ये कोई एप्लीकेशन बिजनेस ओनर्स के लिए तो बनी ही नहीं थी, किसी भी तरीके के बिजनेस को पर्पस को ये सॉल्व नहीं करती थी। तो ये वाली जो हमारी WhatsApp Business API है ये बेसिकली बिजनेस ओनर्स के लिए बना हुआ है। अब इसकी प्रोसेस कैसे होती है वो भी मैं आपको बता दूं। अगर आपको WhatsApp Business API लेनी भी है, फॉर एग्जांपल अगर आप इनके पास जाते भी हो तो उससे पहले जो आपका Facebook का बिजनेस मैनेजर है वो आपका वेरीफाई होना चाहिए, फाइन। और Whatsapp API को बहुत सारे लोग कंफ्यूज करते हैं ग्रीन टिक से। ग्रीन टिक की प्रोसेस अलग है और WhatsApp Business API मिलने की प्रोसेस अलग है। ग्रीन टिक एक अलग चीज है और WhatsApp Business API एक अलग चीज है। WhatsApp Business API आपको नॉर्मली मिल सकती है अगर आपका जो बिजनेस है वो वेरीफाइड है Facebook बिजनेस मैनेजर के अंदर। तो सबसे पहले आप Facebook बिजनेस मैनेजर अपना बनाते हो, जिसके थ्रू हम लोग एड्स वगैरह भी रन करते हैं, हमारे एड्स अकाउंट वगैरह उसके अंदर होते हैं। तो वो वाला जो आपका Facebook बिजनेस मैनेजर है सबसे पहले वो वेरीफाई होना चाहिए। अगर आप इन इंडिपेंडेंट सॉफ्टवेयर वेंडर्स के थ्रू भी जाते हो तो सबसे पहले वो यही प्रोसेस करेंगे कि वो सबसे पहले आपका जो Facebook बिजनेस मैनेजर है उसको वेरीफाई कराएंगे और उसके बाद वो WhatsApp Business API के लिए अप्लाई करेंगे। बड़ा ही आसान सी प्रोसेस होती है, वो आपको मिल जाएगा। तो आप किसी भी इस टाइप के वेंडर से कनेक्ट कर सकते हैं, बट एक्चुअली आपको पता होना चाहिए कि आप लेने क्या जा रहे हो, WhatsApp Business API का मतलब क्या है। बहुत सारे लोग आपको ये बोलते हैं कि हम आपको ग्रीन टिक वेरीफाई कर देंगे। देखो, ग्रीन टिक वेरीफाई करने की जो अथॉरिटी है, जो पावर है, वो केवल Facebook के पास है। वो प्रोसेस को आपकी इनिशिएट कर सकते हैं, बट किसी के पास कंट्रोल नहीं है ग्रीन टिक आपको दिलाने का, या आपके जो व्हाट्सएप है उसके आगे ग्रीन टिक आपको दिला दें, ऐसा कोई इंडिविजुअल नहीं कर सकता। उसको एक्सेप्ट करना या रिजेक्ट करना वो टोटली जो है वो Facebook के हाथों में है। तो बहुत सारे ऐसे स्कैम्स भी होते हैं, तो उनका भी प्लीज आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो ये पूरी कहानी है WhatsApp Business API की। आई बिलीव अभी आपको इसका ओवरव्यू की जो क्लियरिटी है वो हो गई होगी कि WhatsApp Business API का आखिर मतलब क्या है। ये एक प्रोविजन है, ये एक तरीका है जो व्हाट्सएप ने निकाला हुआ है ताकि वो बिजनेस ओनर्स को हेल्प कर सके। ये कोई एप्लीकेशन नहीं है, ठीक है, ताकि इस एपीआई की हेल्प से, एपीआई का अगर आप बेसिक मतलब समझते हैं तो इसका सीधी सी बात यही होती है कि दो चीजों को कनेक्ट करता है। तो जो व्हाट्सएप है, ठीक है, उसके जो फीचर्स हैं उनको और यहां पर आपके कम्युनिकेशन को ये फैसिलिटेट करता है, इसीलिए आपके नंबर पे WhatsApp Business API होती है। आई बिलीव ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गए होंगे, समझ में आ गया होगा कि WhatsApp Business API की आज के टाइम में इतनी बात क्यों होती है और इसका मतलब क्या है। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.